यह आपका पार्ट फूर वीडियो चित्र का पार्ट फूर वीडियो में एक्सराइज 11.1 पे है और कुर्शन नमबर है 34 करा एक्स के साब एक्सनिम लिखित पन्नों को आउका लिख करें डिफ्रेंटियेट करना है चलिए लिखे 34 नमबर माना y बराबर में sin 1 plus x square by 1 minus x square लिखेंगे differentiating with respect to x क्या हो जागा dy by dx क्या हो जागा differentiation of sin 1 plus x square by 1 minus x square और किसके respect में होगा तो 1 plus x square बटा 1 minus x square इन्टी हम लोग फिर अंदर वाने का इसका differentiation करेंगे अभीने function का 1 plus x square by 1 minus x square with respect to x चलिए आगे solve करते है तो sin है तो sin का differentiation तो को हो जागा 1 plus x square by 1 minus x square इन्टी इसको u by b पे ना तो क्या हो जागा denominator का square यानि 1 minus x square का हो जागा इसका differentiation differentiation of 1 plus x square with respect to x इन्टी में 1 minus x square को ऐसे ही लिखेंगे minus 1 plus x square को ऐसे ही लिखे और differentiation of 1 minus x square with respect to x चलिए अब देखेंगे इसको तो ऐसे ही रखेंगे ना cost 1 plus x square by 1 minus x square इन्टी नीचे वाले का x square है तो इसको तरसी रखेंगे चलिए यहाँ देखो इसका differentiation तो 1 का 0 और x square का क्या हो जागा 2x bracket में जो है वो रहना दीजिए 1 minus x square minus इसको वैसे ही रखेंगे 1 plus x square 1 का 0 और x square का 2x होगा तो माइनस एक माइनस 2x हो जागा चलो आगे इसको solve करते हैं cost 1 plus x square by 1 minus x square इन्टी ने दो क्या हो जागा 2x minus 2x cube 2x minus 2x cube minus minus plus हो जागा 2x plus में 2x cube बटा में आपका 1 minus x square का हो जागा यह यह कर जागा यह चारक को जागा न 4x by 1 minus x square का whole square इन्टी में cost 1 plus x square by में 1 minus x square आपका answer आ गया एकरा question देखते हैं 35 number question इसको मालने तेह माला y बराबर में root under sec x minus 1 बटा में sec x plus 1 इन्हें दिया है अब इसका differentiation करते हैं देखिए मैं यहां पे इसको कुछ अलग तरीके से सोच रहा हूँ मैं इसे पूरे short तरीके से बनाता हूँ देखो मैं यहां पे sec x को 1 by cost कर सकता हूँ यह थोड़ा trigonometric का मैं use करना चाहता हूँ वैसे आपको बता रखा हूँ जिस तरीके से आपको पहले बताया हुए question वैसे आप बना ही सकता हूँ मैं इसमें थोड़ा सब trigonometric का यूद करता हूँ और इसे और असान करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर देखिए ऊपर और नीचे LCM लिए यहाँ पर cos x तो यहाँ होगा 1-cos x ठीक है यहाँ पर भी LCM लेंगे तो cos x हो जाएगा यहाँ यहाँ प्लस cos x तो यहाँ cos cos कर जाएगा याँ y पराबरा जाएगा रूट अनल 1-cos x बता हमें 1-cos x ठीक है और इसका हो जाएगा 2-cos square x by 2 मैं short में बनाने की निए सोच रहा था इसलिए ऐसा कर रहा हूँ y बराबर में root under क्या हो जाएगा 10 x square x by 2 यानि कि यहाँ से आप देखो तो अगर y बराबर आ जाएगा root अटाइगा तो 10 x by 2 तो देखो कितना असाल हो गया इसलिए मैं कहा रहा था मैं इस तरह से बनाने कोशिस कर रहा हूँ यानि कि यहाँ से आपका dy by dx क्या हो जाएगा तो differentiation of 10 x by 2 with respect to x by 2 और फिर आपका x by 2 उपर जाएगा x by 2 अगला function है और by dx तो 10 का हो जाएगा say square say square x by 2 say square x by 2 into मैं इसका 1 by 2 यानि कि 1 by 2 say square x by 2 तो यहाँ आपका answer हो गया तो answer कोई भी करते different भी मिलेगा तो कोई problem नहीं है उससे हो सकता है कि उसको आप simplify करें तो यहाँ आजाए question number 36 देखा दे इसको माल लगते है माला y बराबर sin square x बटा में 1 plus cos square x differentiate करता है differentiating with respect to x dy by dx यू भाई भी पर करेंगे ना चलिए तो denominator का square कर देंगे यानि 1 plus cos square x का whole square इसका differentiation तो इसका differentiation देखो पहले तो power वाले का करेंगे ना पावर हटे तो यानि अगला function sin x होगा यानि कि sin x से respect में पहले करेंगे फिर sin x को उपर ले जाएंगे यानि sin x अगला function होगा और with respect to x इन टू में भी को वैसी रखेंगे 1 plus cos square x माइन तब की बार sin square x को वैसी रखे और differentiation of denominator स्क्राइब यानि कि स्क्राइब करेंगे निचे अगला function cos x और फिर इन टू में इन टू में differentiation of cos x with respect to x चलिए आप यह ब्रेकेट बंद होगे समझ गहला यह इसमें का आगे का स्क्राइब है चलिए देखता है तो sin square x है न तो square power नीचे उतरेगा और power में से एक खड़ जागा यानिकि 2 sin x आ जाएगा into में sin का cos और bracket में है आपका 1 plus cos square x minus sin square x अच्छा देखो 1 का तो 0 हो गया यहाँ पे इसका करते है cos square का क्या होगा तो यहाँ पे हो जाएगा आपका 2 cos x 2 cos x और नीचे उतरा power में से एक खड़ गया और cos का minus का sin माइनस का sin चलिए आपका divimeter में जो है वो रख बहने देते हैं यानिकि आपका जो है 1 plus cos square x का 1 square चलिए उपर चाहो तो into कर सकते हैं तो इसमें into करोगे यहाँ पर यहाँ फॉर्मुला भी रख सकते हैं इसका फॉर्मुला होता है या sin 2x का फॉर्मुला हो जागा ना sin 2x के bracket में 1 plus cos square x और minus sin square x यहाँ पर भी यहाँ यहाँ माइनस भी है यहाँ माइनस है तो प्लस कर दो और यहाँ भी आपका sin 2x का ही फॉर्मुला दिख रहा है ठीक है और बटा में 1 plus cos square x का होना चलिए इसमें into करो तो sin 2x प्लस sin 2x cos square x प्लस में sin square x sin 2x sin 2x और बटा में आपका 1 plus cos square x का होना चलिए आगे solve करते हैं देखिए sin 2x अच्छा है इन दोनों में आप sin 2x common पर लो sin 2x तो यहाँ पर जाएगा आपका cos square x और प्लस में sin square x बटा में जो है वो रहा है तो 1 plus cos square x का होना चलिए तो यहाँ पर sin 2x प्लस यहाँ देखिए यहाँ यहाँ यह जूर जाएगा तो वोन हो जागा तो यहाँ साइगा sin 2x और बटा में आपका 1 plus cos square x का होना चलिए तो यहाँ यहाँ प्लस यहाँ से आपका answer आगे समझे है 37 नमर जो question देख रहा है question नमर 35 था न उसी type का है उसी type का है तो इसमें अब और दूसरा तरीका लेगता हूँ ठीक है? इसमें एक और तरीका हम लोग विज़ कर लेते हैं इसको हम लोग न, y पहले माल लेते हैं root under 1 plus में sin x और beta में 1 minus sin x ठीक है? मैं इसको और दूसरे तरीके से तो इसमें फॉर्मूल लगाता है यहाँ पर भी मैं फॉर्मूल लगाँगा लेकिन दूसरा लगाँगा मैं इसका परिमेकरन करूँगा 1 plus sin x 1 minus sin x into 1 plus sin x आप नीचे 1 का स्कॉर 1 और यहाँ पर पहले रहने दो पहले स्कॉर लगा दो बाद में हटाए जागा नीचे दोको 1 का स्कॉर 1 और minus sin x तो कॉस स्कॉर हो जाएगा अब दो में जगे से एक ही साथ हटा दो यहाँ से अगर हम देखें तो y बराबर में हो गया 1 plus sin x और बटा में आपका cos x अलग-अलग डिवाइड कर दो तो y बराबर में हो जाएगा 1 by cos x plus में sin x by cos x तो देखो y बराबर में यहाँ से सेक x हो गया और यहाँ से यहाँ 10 x हो गया तो अब इसका differentiation कर दो differentiating with respect to x याँ कि dy by dx क्या हो जागा सेक x क्या हो जागा सेक x 10 x और 10 x क्या हो जागा सेक x square x यहाँ से common कर लो क्या common है सेक x common है यहाँ बज़ जागा 10 x और यहाँ बज़ जागा आपका सेक x यह आपका answer हो गया समझ गया ना तो उसी तरह से आप यह उपर माइनस है निचे प्राइब सही था है टिक इसी तरह से है है जो यह अगर आ feito करन करके बनाते नमे इसकाइबrial से स्कोई एक सुग्यार ऐसे तो मेठों मेरा कि इसकाइब वही आजागा जो आपको बुक में दिया है इसलाइट करके बनाओगे तो एगला कोशन लिखता है 38 नमबर ठीक है बहुत अच्छा कोशन है इसको मालने तहमान य बराबर में 210x 10x plus में cos x का whole square ठीक है लिखेंगे डिफ्रेंसियेटिंग with respect to x क्या हो जाएगा डिवाई बएडीक्स इक्वाल टू डिफ्रेंसियेशन अफ टू 10x बटा में 10x प्लस में cos x का whole square बाई में इसके respect में तो 2 10x पाउर हटा के लेंगे ना बटा में 10x plus cos x ते respect में और फिर अभी इसका डिफ्रेंसियेशन करेंगे यानि 2 10x बटा में 10x प्लस में cos x का डिफ्रेंसियेशन x के respect में इसका तो फार्मुला जानता है फार्मुला के कोर्डिंग हो जागा इसका 2 पाउर निचे इतरे गा पाउर आसे घड़ जाएगा यानिकि 2 इंटू में आपका जाएगा 2 10x बटा में 10x प्लस cos x पाउर वन ही न बचेगा तो नहीं लिखेंगे इसको यू भाई भी पर डिफ्रेंसियेट करना होगा तो यह आप हो जाएगा 10x प्लस में cos x का होल स्कार इसको डिफ्रेंसियेट करेंगे तो देखो तो 2 10x का हो जागा यहाँ पर 2 आचा 10x का क्या हो जागा c के स्क्वाइर x ठीक है आप चाओ तो यहाँ से 2 बाहर भी निकाल सकते हो तो इसको एक ही बार इन सब के बाहर ही रखते है उसको जमेला ही नहीं रखते है इसके साथ कुछ तो आपका बाहर ही रखना देते है यह 10x आपका u है और 10x प्लस cos x भी है तो नीचे बाला का सका हुगा 10 का differentiation क्या हो गया तो c के स्क्वाइर इंटू में आपका रहेगा 10x इंटू में cos x माइनस अपकी बाद 10x को ऐसे ही रखेंगे और इंटू में इसका differentiation तो यहाँ पर 10 का हो जागा c के स्क्वाइर x है तो तो प्र आपका cos है तो cos का होता है माइनस का sin x समझ भाए है चलिए अब आगे इसको solve करते है आगे solve कर अगे तो क्या होगा यहाँ देखो 2, 2, 4, 2, 4, 8 8, 10 x अचा ब्रेकेट के अंदर यह ज़िए इसको solve करते है c के स्क्वाइर x 10 x पलस c के स्क्वाइर x cos x माइनस यहाँ देखो क्या होगा यहाँ पहुँजागा c के स्क्वाइर x 10 x ठीक है और माइनस माइनस पलस हो जागा 10 x इंटू में साइन x और बटा में देखो क्या होगा यह एक बार है यहाँ दो बार है तो क्यूब कर देता है 10 x पलस cos x का होल क्यों देखिए यह पर यह और यह कट जाएगा यानि कि आगे आगे आपका 8 10 x यह दोनों पलस में नहीं रहेंगे सेक स्क्वाइर एक्स कॉस एक्स पलस में 10 x साइन एक्स बटा में जो है आपका वो रख जाता है 10 x पलस में कॉस एक्स का होल क्यूब ठीक है होल क्यूब है समझ यह यह आपका एंसर हो गया एक और काम यहाँ कर सकतो है एक स्क्वाइर बढ़ा दो एक्चूल में देखो मैं क्या कहने के लिए बात करा हूँ यहाँ पर एक सेक एक साइक साइक्स सेक एक साइक्स वन हो जागा एक सेक एकस बज़ जाएगा समझ गया ना सेक एक सी पलस में सेक एक्स इंटू कॉस एक्स वन होता है, तो एक सेक एक सेक्स बचेगा न, चलिए, आगे बढ़ते हैं, तो यह अगला देखते है, 39 नम्मर, ठीक है, इसको भी य माल लगते है, माल य बराबर में भी आए, रूट एक्स इन्टू में साइन, यू इन्टू भी पे है, और प् च्छा, और प्लस ने, इफ्रेंशीयेटेशन ऑफ साइन रूट एक्स, जैसा साइन रूट एक्स, यू इसको इफ्रेंशीयेट कहेंगें, ईू इम्टू भी पे न, चलिसको टिस तरह से हो जाएगा, तो पैला यू काथेंशीयेशन यह रूट पेस्का दिपून्येशacio और sin x को वैसे नहीं रखेंगे और plus अब की बार root x को वैसे रखेंगे और sin x का differentiation तो यहां इंट भी वाला formula लगा दिया और यहां पे chain rule वाला लगाना होगा ना जी sin root x अगला function इसका root x है और फिर root x का differentiation with respect to x तो यहां self लगा यहां इंट भी वाला formula लगा तो रूट x का 1 by 2 root x इंटू में sin x plus root x cos x और plus sin का यहां पे cos root x और root x का यहां बाहर देते हैं 1 by 2 root x एक step बचा लिए इसको यहां लिगी है कोई दिक्कत नहीं है ना अब यहां पे मैं 1 by 2 root x common कर लेता हूँ अब सुचो कि सर इसमें तो है नहीं देखो ना आ जाएगा और plus में cos cos root x समझें यह आपका answer आ गया एक उसल नमबर 40 देखते हैं यहां भी चलो माल लेते हैं इसको माना y बराबर में cos ax square plus में bx plus में c plus sin cube root under ax square plus bx plus में c चलिए अब लिखते हैं differentiating with respect to x क्या हो जाएगा dy by dx बराबर में क्या हो जाएगा इसका differentiation करेंगे तो कैसे करेंगे देखो इसका differentiation share rule से करते हैं cos ax square plus bx plus में c by में किसके respect में होगा इसका differentiation तो ax square plus bx plus यहीं अगला function है फिर into ax square plus bx plus c किसके respect में तो x के respect में प्लस इसका करते हैं तो पहले power है तो power वाले का लिखे होंगे na sin cube root under ax square plus bx plus c ठीक है अच्छा किसके respect में करेंगे तो यहां करेंगे sin root under power हटा दिये हैं बस ax square अगला function ही ना है bx plus c sin root under ax square plus bx plus c अब फिर differentiate करेंगे अगला function sin root under ax square plus bx plus c किसके respect में तो root under ax square plus bx plus c के respect में फिर into करेंगे और फिर यहां पर इसको differentiate करेंगे अगले function को root under ax square plus bx plus c को किसके respect में करना होगा तो यहां पर हमें करना होगा ax square plus bx plus c के ax square plus bx plus c root हटा दी है फिर अगला इसको differentiate करेंगे root हटा कर ax square plus bx plus c को किसके respect में करेंगे तो x के respect में चलिए लेखते हैं cos है तो minus का sign ax square plus bx plus c into में into में इसका तो ax square x square का 2x होता है यानि कि 2 ax आ जाएगा और bx का b हो जाएगा constant c है तो 0 हो गया और फिर plus में यहाँ पर power नीचे उत्रा power में से एक घटेगा तो 3 sin square root under ax square plus bx plus c ठीक है into में sin है तो यहाँ हो जाएगा cos cos root under ax square plus bx plus c into यहाँ root में है तो इसका 1 by 2 root x लिख दें into में 1 by 2 root under ax square plus bx plus c और फिर into में इसका करेंगे तो ax square का 2 ax हो जाएगा और bx का b हो जाएगा समझे रहे ना तब खाली इसको सजा के लिखे देना है minus का minus का यह आएगा पहले 2 ax plus b into में है आपका sign ax square plus bx plus c अब चलो इसमें दखो यहाँ plus है plus plus में इसी के साथ 3 है और यहाँ 2 है तो 3 by 2 3 by 2 अच्छा बटा के नीचे आपका यहीं न रहेगा root under ax square plus में bx plus c और उपर आपका यहाँ आएगा a2 ax plus में b into इसको लिखते है cos root under ax square plus bx plus c और फिर into में यह वाला sin square root under ax square plus bx plus c यहीं न आपका answer आजागा सारे term तो हमने लिख दिया question number 41 देखा जाए चलिए मान लेते है y बराबर में sin root under 1 minus x square plus x square cos 4x तो यहाँ यहीं टूबी पे यहाँ chain rule पे लिखेंगे differentiating with respect to x किस तरह से लिखेंगे dy by dx क्या हो जागा तो इसका differentiation करेंगे sin root under 1 minus x square 1 minus x square के respect में फिर इसको उपर लिखेंगे root under 1 minus x square को और by में किसके respect में 1 minus x square के respect में फिर differentiate करेंगे 1 minus x square को किसके respect में x के respect में और plus इसको u into b पे तो differentiation of x square और into में आपका cos 4x होगा और plus cos अपकी बार x square को वैसे ही रखके और differentiation of cos 4x तो cos 4x का differentiation कैसे होगा तो 4x नीचे हैगा फिर 4x का differentiation करेंगे x के respect में यह न होगा जी चलिए देखते हैं इसको तो यहाँ पे sign है तो इसका यहाँ क्या हो जागा cos cos root under 1 minus x square into root x है तो 1 by 2 root under 1 minus x square into यहाँ देखो 1 का 0 x square का 2x होगा तो minus का 2x है क्योंकि minus है चलिए यहाँ 2 से 2 काटा जा सकता है है ना चलिए आगे solve करते हैं तो यहाँ क्या आ जाएगा plus में x square का 2x 2x cos 4x अच्छा plus में x square यहाँ पे cos का हो जाएगा minus का sign 4x और 4x का हो जाएगा आपका 4 ठीक है चलिए अब क्या आ जाएगा यहाँ से आपका आ जाएगा minus का x minus का x बटा में root अंडर 1 minus x square cos root अंडर 1 minus x square plus 2x cos 4x minus 4 x square sin 4x आपका answer हो गया यह आपका answer हो गया समझ गया है चलिए चलते हैं next question पे question number 42 देखा जाएगा इसको मालने तेहमान y बराबर 1 by 4 root अंडर 4x cube minus 1 plus cos square 5x plus 8 तो पहले भईया इसको simplify करना होगा देखो y बराबर में 1 by 4 into मैं एक काम करता हूँ 4x cube minus 1 का power minus 1 by 2 कर देता हूँ root हटता है तो power 1 by 2 लगता है यह उपर गया इसलिए power में minus का 1 by 2 आगया है plus में cos square 5x plus 8 अब differentiate किया जाए देखता है differentiating with respect to x तो यहाँ से dy by dx क्या हो जाएगा तो 1 by 4 1 by 4 क्या होगा into में differentiation of 4x cube minus 1 का power minus 1 by 2 with respect to चाहे नहीं भी देंगे bracket तो चलेगा 4x cube minus 1 into में 4x cube minus 1 का differentiation x के respect में और plus इसको differentiate करेंगे तो differentiate करेंगे तो differentiation of cos square 5x plus 8 with respect to किसके तो cos 5x plus 8 के respect में और into में differentiation of cos थोड़ा और इधर से लिखने दो into में है इसके into में है differentiation of cos 5x plus 8 किसके respect में? 5x plus 8 के respect में और फिर 5x plus 8 का differentiation x के respect में चलिए अब इसको solve करते हैं देखते हैं इसका क्या आता है यहां से answer तो इसका rule के आपको पता है कि power पहले नीचे उतरेगा power पहले नीचे उतरेगा और power में से 1 घट जाएगा तो 4x cube minus 1 का power एक घट आएगे तो minus का 3 by 2 हो जाएगा into 4x cube का क्या हो जाएगा तो 4x cube का तो power नीचे उतरेगा तो 12x square और 1 का 0 तीक है फिर plus देखर आगे देखिए इसमें क्या है cos square है तो power नीचे उतरेगा power में से 1 घट जाएगा यानिकि 2 cos 5x plus 8 power में वह नहीं ना बचेगा जी तो 12 लिखना जरू नहीं है फिर into में यहाँ cos है तो cos का differentiation minus का sin minus का sin हो जाएगा sin 5x plus 8 ठीक है और into में 5x का क्या हो जाएगा 5 8 का 0 तो सिर्फ 5 ही लिख देते हैं चलो देखते हैं यहाँ पे क्या आता है तो इसको काट सकते हैं यहाँ से 4 से इसको 3 बार में और यही न आएगा तो यहाँ देखो minus का 3 by 2 हो जाएगा minus का 3 by 2 into में 1 by इसको नीचे भेज़ेंगे 4x cube minus 1 का power में 3 by 2 यही न होगा फिर आपका यहाँ पे एक एक x square बचा है एक x square को यहीं देते हैं इसको 5 दूना 10 हो जाएगा यहाँ दोना 10 हो जाएगा यहाँ फर्मूला भी लगा सक Ó फर्मूला क्या दिख रहे हैं तो यहाँ देखेए आप दोते हो यह पहले plus minus minus कर दो plus minus यहाँ पर minus कर देते हैं ठीक है plus minus five को लिख दो यहाँ देखोіз साइ देखो यहां पर two sine a cos b sorry two sine a cos a formula दिख रहा है ना यह two sine a cos a किसका formula है sine two a का ठीक है चाहो तो इसमें into भी कर सकते हो चाहे इतना भी आप छोड़ सकते हो तो यही थे आपके question इस तरह के इस वीडियो को मैं यहीं paint करता हूँ please आप channel को subscribe करेंगे तो भी आपको वीडियो देखना होगा आप सीधे description box में जाना मैंने पूरे book का link के नीचे description में दिया है और वीडियो को like share करना नहीं बुलेंगे और comment करके जरूर बताएंगे कि हमारे channel के वीडियो आपको कैसे लगते हैं thanks for watching the video